गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम सीख रहे हैं स्वर, जिसके अक्षर अ अनार का और आ आम का का अभ्यास हम कर चुके हैं। तो आज हम सीखेंगे स्वर का नया अक्षर ई इमली का। तो चलिए इसे लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी पेंसिल का पॉइंट इस लकीर पर रखेंगे। ये जो चौड़ी लकीरें हैं ना बच्चों, इसमें हम अपना पेंसिल का पॉइंट रख के एक छोटी सी सीधी लकीर इस तरीके से खींचेंगे। ठीक है? अब हम जैसे एस बनाते हैं ना, उसी तरीके से हम यहाँ पर पेंसिल रख के एस बनाएँगे इस लकीर तक और इसे थोड़ा सा ऊपर घुमाते हुए ऐसे नीचे लेकर आएँगे। तो ये बन जाएगा हमारा अक्षर ई इमली का। मेरे साथ बोले बच्चों, ई इमली का। ठीक है? अब हम दोबारा लिखेंगे और सीखेंगे कि ये अक्षर कैसे लिखना है। तो हम ये लिखेंगे अक्षर इन दो चौड़ी लकीरों के बीच में। सबसे पहले हमें क्या करा करना है? हम पहले एक छोटी सी लकीर खींचेंगे और फिर इसके नीचे जैसे एस लिखते हैं वैसे लिखेंगे और उसको ऊपर घुमाते हुए नीचे की तरफ़ वापस लेकर आएँगे। तो ये बन जाएगा हमारा अक्षर ई इमली का। तो इसी तरीके से आपको अपनी कॉपी के पेज में चार खंडों में यह अक्षर बोलकर लिखना है।